बच्चों आपके पास है अनकाउंटेबल सेट क्या होता है। आज हमने अनकाउंटेबल की डेफिनेशन देखनी है, उससे रिलेटेड दो तीन चीज़ें प्रूव करनी है। बच्चों अगर आप लोग अपना ट्रिक्स यहाँ पे देखो मैं कैसे अप्लाई करती हूँ, तो आप एक ही एक ही प्रूफ को बाकी सारे क्वेश्चंस में भी लिख सकते हो। अब देखिए सबसे पहले अनकाउंटेबल सेट, अनकाउंटेबल सेट क्या होता है, इसकी डेफिनेशन आपको मैंने पहले भी बताई थी। ऐसा सेट जो काउंटेबल नहीं होगा उसे अनकाउंटेबल कहते हैं, या अदर वर्ड्स में ऐसा सेट जो कि ना तो फाइनाइट हो ना डीन्यूमरेबल हो, ऐसे सेट को आप लोग अनकाउंटेबल सेट कहते हो। अब यहाँ पे एक और बात कही हुई है, an infinite set may not be countable. लाजमी नहीं है कि हर इनफाइनाइट सेट आपके पास काउंटेबल हो, इनफाइनाइट सेट अनकाउंटेबल भी हो सकता है बीच में, ठीक है। अब यहाँ पे इनफाइनाइट में मे और मे नॉट की कंडीशन होती है। अब यहाँ पे सबसे पहले दो तीन पॉइंट्स हैं, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन आपको मैं बताऊंगी। Decimal representation of real numbers है, every real number can be uniquely expressed in decimal non terminating representation. आपके पास कोई भी रियल नंबर है, वो कह रहे हैं आप उसे डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग रिप्रेजेंटेशन की फॉर्म में प्रेजेंट कर सकते हो। जैसे कि टेन बाई थ्री एक रियल नंबर है, आप उसे पॉइंट्स की फॉर्म में लिख सकते हो जो कि नॉन टर्मिनेटिंग है, यानी कि ख़त्म नहीं हो रहे, आपके पास चलते जा रहे हैं। इसी तरह दूसरी बात आपको ये कही हुई है कि हर रियल नंबर की आपके पास एट ए टाइम पे दो प्रेजेंटेशन एग्जिस्ट करेंगी और वो दोनों प्रेजेंटेशन आपके पास रिप्रेजेंटेशन इक्वल होंगी। जैसे कि वन रियल नंबर है वो आपको zero point nine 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 इसकी फॉर्म में लिख सकते हो, ये दोनों इक्वल होगा आपके पास। ये इक्वल कैसे होगा, इसको इक्वल पहले मैं शो करवाती हूँ। यहाँ पे देखिए, हम हमेशा जब भी किसी दो चीज़ों को इक्वल शो करवाना होगा रियल नंबर्स की रिप्रेजेंटेशन को, आप राइट हैंड साइड उठाओगे, लेट कर लो, ये आपके पास कोई ना कोई एक्स है ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन, आपने इसको सोल्व करके वन के इक्वल लेके आना है। आप इसको लिख सकते हो zero point nine plus zero point zero nine plus zero point zero zero nine, यानी कि ये वाली टर्म अलग, ये वाली टर्म अलग, ये वाली टर्म अलग, ज़ीरो ज़ीरो के साथ। इसको अगर थोड़ा ओपन करके लिखो nine over ten, nine over ten का स्क्वायर, क्योंकि हंड्रेड आना था नीचे, ये नाइन ओवर टेन की power cube up to so on. Nine over ten common ले लो, अंदर आपके पास ये सीरीज़ बन जाएगी। अब देखिए आपके पास ज्योमेट्रिक सीरीज़ होती है और यहाँ पे जो रेशियो है इसकी वन बाई टेन है, और आपको पता है ज्योमेट्रिक सीरीज़ का फॉर्मूला आपके पास इनफाइनाइट के केस में one over one minus R होता है। तो अगर आप यहाँ पे आर की वैल्यू लगा दो तो यहाँ से आपके पास आ जाएगा, देखें one over ten minus one over ten, यानी कि one over nine over ten, यानी टेन ओवर नाइन। ये आपके पास इसके सारे का सारे का समीशन आ जाएगा। तो इस सब की जगह पे आप उसकी वैल्यू पुट कर दो कि कैंसिल करोगे तो देखोगे left hand side right hand side जो थी सॉल्व होकर लेफ्ट हैंड साइड की इक्वल आ गई है, यानी कि रियल नंबर एक टाइम में एक से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन रख सकता है, ये इस चीज़ का प्रूव है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखें, आपको उन्होंने एग्जाम्पल्स इसी तरह कहा है, आप प्रूव कर सकते हो कि zero point five zero zero equal है ज़ीरो पॉइंट फोर नाइन नाइन के। ये चीज़ आप हमेशा उठाया करोगे, इसको ओपन किया करोगे, ज्योमेट्रिक सीरीज़ का फॉर्मूला लगा के इसके इक्वल शो करवा दिया करोगे।
अब नेक्स्ट देखिए आपके पास है एग्जांपल्स ऑफ अनकाउंटेबल सेट। ये सारी की सारी अनकाउंटेबल की एग्जांपल्स है बच्चों, ये आपने याद कर लेनी है कि इरेशनल नंबर, रियल नंबर हो गए। टी बच्चों ये ट्रांसेंडेंटल नंबर्स होते हैं, मैं आपको बाद में इसके बारे में बताऊंगी। कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ऑर्डर पेयर और जितने भी ये आर के सबसेट्स होते हैं, जितनी की जितनी चेन होती है, जैसे कि जीरो वन आर में कंटेन करता है, आर कॉम्प्लेक्स नंबर्स में कंटेन करता है, कॉम्प्लेक्स नंबर आर स्क्वायर के इक्विवेलेंट है, ये सारी की सारी जो चेन है ये सारी की सारी एग्जाम्पल्स हैं आपके पास अनकाउंटेबल सेट की। अब ये इंपॉर्टेंट बच्चों आपके पास थ्योरम है, अगर ये थ्योरम का प्रूफ आप समझ लेते हो, आगे जो नेक्स्ट मैं आपको दो एग्जाम्पल्स करवाऊंगी आप उसके अंदर भी यही वाला प्रूफ लिख सकते हो। अब देखो नेक्स्ट आपके पास है, आपने ये चीज़ शो करवानी है कि set of real number uncountable है। अगर कोई चीज़ आपको अनकाउंटेबल कह दी गई है शो करवाएं, आप अगर उस चीज़ का एक छोटा और सबसेट लेके उसको अनकाउंटेबल शो करवा दोगे तो आप कह सकते हो कि अगर उसका सबसेट अनकाउंटेबल है तो वो बड़ी चीज़ भी आपके पास अनकाउंटेबल होगी। प्रूफ में यही लिखा हुआ है कि we know that super set of uncountable set is countable. ये अनकाउंटेबल यानी कि आपके पास एक स्टेटमेंट होती है कि किसी भी चीज़ का सुपर सेट का अगर आप कोई सबसेट लो, अगर वो आपके पास अनकाउंटेबल हो तो वो बड़ी चीज़ भी अनकाउंटेबल हो जाती है, ठीक है। तो अगर देखिए मैं कह दूं मैंने आर को यहाँ पे शो करवाना था अनकाउंटेबल, हमें पता है ज़ीरो वन जो है वो आर के अंदर कंटेन करता है। अगर मैं ज़ीरो वन इंटरवल को अनकाउंटेबल शो करवा दूं तो मैं कह सकती हूँ कि ज़ीरो वन अनकाउंटेबल है, वो आर के अंदर कंटेन करता है, अनकाउंटेबल ये है तो ये चीज़ भी अनकाउंटेबल होगी। अब ज़ीरो वन का प्रूफ बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। अगर आपसे कहा जाए कि जस्ट ज़ीरो वन को प्रूव करें अनकाउंटेबल है तब भी यही प्रूफ आ सकता है। अगर कहा जाए आर को प्रूव करें तब भी ये आ सकता है। अगर आपसे कहा जाए क्लोज्ड इंटरवल को प्रूव करें कि वो अनकाउंटेबल है तब भी आप कह सकते हो जो ज़ीरो वन इंटरवल है वो इसके अंदर कंटेन करता है। अगर आप इसको अनकाउंटेबल शो करवा दो जैसे यहाँ करवाए तो आप कह सकते हो कि ये चीज़ भी अनकाउंटेबल होगी। यानी कि ऊपर ये जितनी भी टर्म्स दी हुई हैं ना, अगर इन सब का पेपर में प्रूव आ जाता है इन्हें अनकाउंटेबल शो करवाएं, आपने जस्ट ये प्रूफ याद किया हुआ है तो आप इसको प्रूव करके कह सकते हो कि ये चीज़ इन सब में कंटेन करती है तो ये सारी की सारी टर्म्स अनकाउंटेबल होंगी। अब अनकाउंटेबल शो करने के लिए बच्चों आपने कॉन्ट्रेरी सपोज कर लेना है कि ये वाली चीज़ आपके पास काउंटेबल है। अगर ज़ीरो वन आपके पास काउंटेबल है, आपने सपोज कर लिया तो इसका मतलब ये आप इसे डिस्टिंक्ट एलिमेंट की सीरीज़ में लिख सकते हो क्योंकि डिस्टिंक्ट एलिमेंट की सीरीज़ काउंटेबल होती हैं। अगर ये डिस्टिंक्ट एलिमेंट की सीरीज़ में लिखा जा सकता है तो इसके हर एलिमेंट को आप लिख सकते हो zero point A one one, A one two, A one three, A two को लिख सकते हो zero point two one, A two one, A two two. यानी कि अगर हमने कह दिया ना ये सारी हमारे पास काउंटेबल हैं तो इसका मतलब ये होगा ये सारी की सारी जो है वो इसके अंदर लाई कर रही होंगी और इसके अंदर पॉइंट जीरो से स्टार्ट हो रहे हैं, इसलिए मैंने जीरो पॉइंट करके बाकी सारी एक ही सीरीज़ बना दी है। जिस तरह कॉलम में बनाते हैं कि फर्स्ट की रो फिक्स है, सेकंड चेंज हो रहे हैं, वेरिएशन आ रही है। हमने पहले जी लेट कर लिया ये काउंटेबल है, काउंटेबल है तो आप इसे सीरीज़ में लिख सकते हो और वन टू वन कोरेस्पॉन्डेंस बना सकते हो, ये चीज़ हमने कह दी है। अगर अब आपने इसे अनकाउंटेबल शो करवाना है, आप क्या करो अपने से एक सीरीज़ लेट कर लो। आप लोगों ने वो ऐसी सीरीज़ लेट करनी है जो ज़ीरो वन के अंदर तो आ रही होगी लेकिन इसके अंदर नहीं आ रही होगी। तो जब वो वाली सीरीज़ इस टर्म के अंदर आ रही होगी और इस टर्म के अंदर नहीं आ रही होगी तो आप कहोगे कि वहाँ पे कंट्राडिक्शन आ गई है कि एक चीज़ इसके अंदर आ रही है बट इसके अंदर नहीं आ रही, तो आप कहोगे हमारी सपोजिशन रॉन्ग है, तो ये चीज़ अनकाउंटेबल शो हो गई है।
वो सीरीज़ आप लेट कर लो बी की फॉर्म में आपके पास कोई नंबर है b equals to zero dot b one b two b three. अब कैसा नंबर है ये चीज़ नहीं लिखनी बच्चों आपने, वो ऐसा नंबर है बी एन आपके पास इन जनरल कि अगर वो greater than equal to one है ए वन वन तो वो ज़ीरो आंसर देता है, और अगर a n n equal to zero है तो वन आंसर देता है। ऐसी सीरीज़ हमने लेट कर ली है। अगर ऐसी सीरीज़ लेट कर ली है तो देखें लेट करें अगर बी वन वन जो है वो आपके पास एन एन के इक्वल है, यानी इसके अंदर ए एन एन ज़ीरो है तो ये आपको वन आंसर देगा। अगर देखें उसकी अगली टर्म में a n n one greater than equal to one है, जैसे कि greater than equal to one इसकी सम आ रही है तो ये ज़ीरो आंसर देगा। इसी तरह ये greater than equal to one है, ये ज़ीरो आंसर देगा, ज़ीरो आंसर देगा, यानी इस टाइप की कोई आपके पास सीरीज़ आ जाएगी। अब देखिए ये एक ऐसा नंबर है जो यहाँ से हमने इस फंक्शन के थ्रू लेट किया है कि ये वाला नंबर जो zero point one zero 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 ये इस इंटरवल में लाई कर रहा है, लेकिन ये नंबर यहाँ पे लाई नहीं कर रहा क्योंकि हमने कहा हुआ है कि जस्ट इसकी फर्स्ट वाले एलिमेंट जो हैं वो ज़ीरो हैं, बाकी सारी की सारी टर्म ज़ीरो नहीं है, उसके अंदर कोई ना कोई नंबर आ रहा है। तो आप यहाँ पे कहोगे कि कंट्राडिक्शन आ गई है कि यू ज़ीरो वन के अंदर तो आ रहा है लेकिन इसके अंदर नहीं आ रहा। दैट्स वाई कहोगे कि यहाँ पे कंट्राडिक्शन आपके पास आ रही है, तो कंट्राडिक्शन आ गया तो जो हमने सपोजिशन की थी वो रॉन्ग है, सपोजिशन रॉन्ग है तो ज़ीरो वन आपके पास काउंटेबल नहीं होगा, अनकाउंटेबल होगा। अगर ज़ीरो वन अनकाउंटेबल होगा तो आप कह सकते हो कि आर अनकाउंटेबल है।